नमस्कार दोस्तों, Pahadiayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने गन्ने का पेड़ लेकर आया हूँ, पौधा लेकर आया हूँ और आज इसी गन्ने के फायदे के बारे में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जानने वाला बात दोस्तों यह है कि गन्ने के बहुत सारे प्रजाति होते हैं, लेकिन सबसे अच्छा प्रजाति गन्ना होता है काला वाला। तो देख लीजिए दोस्तों, यह है काला गन्ना जो आप देख रहे हैं और यहीं पर दूसरा गन्ना भी है सफ़ेद वाला। सफ़ेद वाला गन्ना जो होता है, जड़ इस तरह सफ़ेद होता है और काले गन्ने का जड़ इस तरह से काला होता है। देख लीजिए दोस्तों। दोस्तों गन्ने का पत्ता इस तरह से होता है, देख लीजिए, चौले चौले और लंबे लंबे होता है। और दोस्तों गन्ने को ईख भी कहते हैं, ऊख भी कहते हैं। तो दोस्तों सभी प्रजाति गन्नों का पत्ता सेम टू सेम ही होता है, एक ही जैसा होता है, लेकिन कुछ बड़ा, कुछ चौड़ा और कुछ छोटा छोटा भी होता है। लेकिन हाँ दोस्तों, सफ़ेद गन्ना में रस कम निकलता है, वहीं काला गन्ना में भरपूर रस निकलता है, देख लीजिए। तो चलो दोस्तों, अब हम गन्ना के फायदे के बारे में जानें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फायदेमंद है। दोस्तों गन्ना का जूस पेटों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, यह पाचन शक्ति को बढ़ाता है, लीवर की इन्फेक्शन को दूर करता है, पेट में होने वाले बादी को बाहर निकाल देता है। अगर किसी का पेट हमेशा दुखता रहता है, बार बार दुखता है, पेटों में एसिडिटी गैस होता है, गैस इधर से उधर भागता रहता है, तो दोस्तों सुबह सुबह खाली पेट गन्ने का जूस करीबन दो गिलास पीने से पेटों की समस्त बीमारी दूर हो जाते हैं। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह गन्ना। दोस्तों गन्ना पीलिया रोग भी बहुत फायदेमंद होता है। तो दोस्तों अगर किसी को पीलिया रोग हो गया है तो सुबह सुबह खाली पेट दो गिलास गन्ने का रस पीने से पीलिया रोग बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाता है चार पाँच दिन के अंदर। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों गन्ना का जूस। दोस्तों गन्ना के जूस में नींबू मिलाकर पीने से ब्लड सर्कुलेशन सही होता है और ब्लड प्रेशर की बीमारी भी दूर होता है। दोस्तों गन्ने का जूस, गन्ने का स्वाद मीठा होता है और गन्ने का ऊपर वाला हिस्सा जो है हल्का हल्का सिट्ठा और मीठा और खट्टा भी होता है। दोस्तों बवासीर रोगियों को गन्ना का जूस कम से कम एक महीना तक लगातार पीता रहे तो उसका बवासीर रोग बिल्कुल ठीक हो जाएगा जड़ से। इतना फायदेमंद होता है गन्ना का जूस बवासीर रोगियों के लिए। दोस्तों पेट के अंदर चिपके हुए मल को निकाल कर बाहर करने की ताकत रखता है या गन्ना का जूस। अगर कोई पेशेंट है कब्ज का, अगर कब्ज रोग से परेशान है तो लगातार कम से कम 500 एम एल गन्ना का जूस पी ले तो पेट का कब्ज निकल जाता है, पेट साफ हो जाता है। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों गन्ना का जूस।
दोस्तों, गन्ना के जूस से गुड़ भी बनता है और वह गुड़ बहुत सारे चीज़ों में इस्तेमाल किया जाता है और यह गन्ना बलवर्धक, शक्तिवर्धक माना जाता है और इससे बनने वाला गुड़ भी शक्तिवर्धक, बलवर्धक माना जाता है। और दोस्तों, इसी गन्ना से शक्कर चीनी भी बनता है, जिसे हम लोग चाय में डालकर पीते हैं। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, यह गन्ना का पौधा इस तरह से होता है। तो दोस्तों, गन्ना के अंदर भी बहुत सारे विटामिन तत्व भरे हुए हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं। ये जो देख रहे हो, ये जो देख रहे हो ऊपर चमकता हुआ हिस्सा दोस्तों, यह फाइबर होता है और ये पेट और पाचन क्रिया के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। यूँ तो गन्ने के जूस के अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, ग्लूकोज पाया जाता है। इसलिए दोस्तों, अगर हम गन्ना के जूस को सेवन करते हैं तो हमारे शरीर का बल तुरंत तुरंत बढ़ने लगता है। यानी यह गन्ना का जूस हमारे शरीर को तुरंत के तुरंत तुरंत के तुरंत एनर्जी पहुंचाता है। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह गन्ना का जूस। और हाँ दोस्तों, गन्ना का जूस पीने से भूख का एहसास भी नहीं होता है। दोस्तों, यह गन्ना का जूस पुरुषों में होने वाले शीघ्र पतन के रोग में भी फायदेमंद है और धातु रोग में भी फायदेमंद है। दोस्तों, जितना यह पुरुषों के लिए फायदेमंद होता है गन्ना का जूस, उतना ही स्त्रियों के लिए भी फायदेमंद होता है। अगर किसी स्त्री को लिकोरिया है, प्रदल रोग है, मासिक महीना ठीक से नहीं आता है, खून कमी है, तो दोस्तों गन्ना का जूस लगातार एक महीना पीने से शरीर में खून बढ़ता है, बल बढ़ता है, कैल्शियम बढ़ता है। तो दोस्तों हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है गन्ना का जूस। इसका सेवन हमें लगातार रोज रोज कम से कम एक महीना तक तो करना ही चाहिए। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadiayurvedic.